Hello friends, I am Aprati, welcome back to our channel plants space. दिसंबर में हम नर्सरी से कुछ प्लांट्स लेकर आए थे, जिसमें एक रोज़ प्लांट भी था। गुलाब के पौधे पर एक छोटा सा मेहमान आया था, जो कि हमने आपसे शेयर भी किया था। अगर वीडियो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप ज़रूर चेक कीजिए। तो गुलाब के पौधे पर से उठाकर हमने इसको डहेलिया के पौधे पर रख दिया था। ये था Black Looper, जिसको Black Inch Worm भी कहते हैं, और Hyposidra Talaca नाम का एक मॉथ होता है, उसका ये लार्वा होता है। तो जैसे तितलियां लार्वे से बनती हैं, उसी तरह जो मॉथ होता है वो भी लार्वे से बनता है। मॉथ तितली की तरह ही होते हैं। आपने देखा होगा रात में जब कहीं पर लाइट्स जल रही होती हैं तो उस पर वो तितली जैसे जो घूम रहे होते हैं वो मॉथ ही होते हैं। ये अलग अलग टाइप के होते हैं, इनकी बहुत सारी प्रजातियां होती हैं। तो फिर इसने डहेलिया की कुछ पत्तियां खाई, फिर लगभग चौदह दिन के बाद इसने खा पी कर अब नीचे मिट्टी में जाने का सोचा। जो मॉथ होते हैं वो खाना पीना खाने के बाद फिर मिट्टी में चले जाते हैं, फिर इनका प्यूपा बनता है। जैसे Butterfly का हमने शेयर किया हुआ है आपसे, ऐसे ही ये मिट्टी के अंदर बनता है। एक ओलिएन्डर हॉक मॉथ की वीडियो भी हमने शेयर की हुई है, वो भी आप ज़रूर चेक कीजिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो अब ये मिट्टी के अंदर जाएगा और जो भी सूखी पत्तियां हैं उनसे अपने आप को कवर कर लेगा, फिर इसका प्यूपा बन जाएगा और फिर उसमें से एक ब्यूटीफुल मॉथ बनकर तैयार होगा। तो हमने सोचा इसकी थोड़ी सी हेल्प करते हैं। ये कुछ मिट्टी है और सूखी पत्तियां हैं, हमने इसके बराबर में रख दी हैं। और जैसे ही इसको लगता है कुछ हलचल हुई है, ये एकदम शांत हो जाता है, क्योंकि इसको अपनी जान बचानी होती है। और जो तितलियां या छिपकलियां होती हैं वो इसको खा लेती हैं, इसीलिए ये काफ़ी बचकर रहते हैं। तो देखिए कुछ ही दिनों में जो लार्वा था उससे एक प्यूपा बनकर तैयार हो गया है। हमने इसको बीच में बिल्कुल डिस्टर्ब नहीं किया था, क्योंकि इसमें एक प्रोसेस चल रही होती है। जब तक ये इस कवर के, इस शेल के अंदर नहीं आ जाता तब तक इसको बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए। और फिर देखिए इसका ये जो प्यूपा है ये बनकर तैयार हो गया है। अब आप में से काफ़ी लोग सोचेंगे हमने इसको डिस्टर्ब किया है, लेकिन इसको डिस्टर्बेंस नहीं कहते हैं। ये अब कवर में आ चुका है, जो इसके अंदर प्यूपा के अंदर प्रोसेस चल रही है वो चलती रहेगी, इससे इसको कोई नुकसान नहीं होगा। अब हमें आपको दिखाना था कि इसमें से किस तरह का मॉथ निकल कर आता है, क्या कलर होता है उसका। तो हमने सोचा इसे अपने पास रखते हैं। तो इसको एक हमने प्लास्टिक का एक बिस्किट का खाली पैकेट था, उसमें कुछ मिट्टी रखी और उसमें इसको अंदर छुपा दिया, जैसे कि ये अभी तक छुपा हुआ था। और इसको अपने रूम में रख लिया, क्योंकि अगर हम बाहर रखते तो इसमें से पता नहीं कब मॉथ निकल कर उड़ जाता और फिर हमें देखने के लिए नहीं मिलता। लगभग साठ दिन के बाद ये अचानक देखने के लिए मिला। अभी रात के पौने बारह बज रहे थे, अचानक इस पर नज़र गई तो देखा अरे ये तो निकल आया है बाहर। हम थोड़ा लेट हो गए, लेकिन कोई बात नहीं, ये खुशी है कि हमें देखने के लिए मिल तो गया है ये। तो देखिए जो इसका ये प्यूपा था ये मिट्टी में था, मिट्टी में से ये बाहर निकलकर अपने आप आ गया है। इस तरह से कवर खोलकर इस तरह से ये खाली हो चुका है, काफ़ी शाइनी है।
तो ये बातें हम इसलिए आपसे शेयर करते हैं क्योंकि आप भी नेचर के बारे में, प्रकृति के बारे में जितना ज़्यादा से ज़्यादा जानें उतना ज़्यादा अच्छा है। हमारी कोशिश यही रहती है कि हम प्रकृति को आपके पास और आपको प्रकृति के पास ज़्यादा से ज़्यादा लेकर जाएं। तो देखिए कितना खूबसूरत मॉथ है और बहुत प्यारा है। सुबह को हम इसको वापस बाहर रख देंगे। ये सुबह को नहीं उड़ते हैं, ये अक्सर रात में ही उड़ते हैं और सुबह को ये छुपकर बैठे हुए होते हैं। देख सकते हैं आप पौने बारह बज रहे हैं और इस समय ये हमें देखने के लिए मिला। तो अब हम सुबह को इसको बाहर रखेंगे। हालांकि ये दिन में नहीं उड़ेगा, लेकिन फिर भी आपको धूप में दिखा देते हैं किस तरह से है। और अभी ये उड़कर वापस से घर में चला जाएगा क्योंकि ये अंधेरे की तरफ ही जाते हैं। दिन में रोशनी में इन्हें प्रॉब्लम होती है और रात में ही ये बाहर निकल कर आते हैं। तो इतना टाइम इसलिए लग गया था क्योंकि जो मॉथ होते हैं या Butterfly होते हैं ज़्यादा सर्दियों में ये उड़ते नहीं हैं और जो इनके प्यूपा होते हैं उनमें से भी ये बाहर नहीं आते हैं। तो अब मौसम में गर्माहट आ चुकी है, इसीलिए ये बाहर आ गया है। गर्मियों में ये 30 से 40 दिन के अंदर ही इनका अंडे से लेकर और मॉथ बनने तक का सफ़र पूरा हो जाता है। हमारी एक व्यूअर हैं, सब्सक्राइबर हैं, उनके लेमन plant पर भी एक Butterfly प्यूपा है, वो भी वेट कर रही थी। तो अब जैसे मौसम में गर्माहट आई है तो उनके यहाँ भी उन्हें जल्दी ही Butterfly देखने के लिए मिलेगी। तेरह से सोलह डिग्री टेम्परेचर के नीचे का जो टेम्परेचर होता है उस पर ये सर्वाइव नहीं कर पाते हैं, तो ये छुपकर ही रहते हैं और उड़ते भी नहीं हैं और जो प्यूपा या कोकून होता है उसमें से भी ये बाहर नहीं आते हैं, ये रेस्ट करते हैं और जैसे ही मौसम में गर्माहट आएगी ये बाहर आ जाएंगे। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। कोई क्वेरी है, क्वेश्चन है, कमेंट बॉक्स में पूछिए। एक छोटी सी जानकारी आपसे शेयर करनी थी, आशा है आपको अच्छी लगी होगी। Thank you. अब ये रात में उड़ जाएगा।